हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, घर और किचन के मुश्किल कामों को आसान बनाने के लिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ढेर सारे ऐसे नए नए टिप्स एंड हैक्स और कुछ ऐसे अमेजिंग से ट्रिक्स जिनका इस्तेमाल करने के बाद आपके घर के सारे मुश्किल काम आप बहुत आसानी से कर पाएंगे और जिन कामों के ऊपर मेहनत ज़्यादा लगती है और समय भी, तो ऐसे कामों को भी आप बहुत आसानी से चुटकी बजाते ही कर पाएंगे। तो फिर चलिए दोस्तों, बिना देरी के शुरू करते हैं आज की इस यूज़फुल वीडियो को। तो दोस्तों, आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट और यूज़फुल हैक है यहाँ पर मेरा झाड़ू को लेकर। तो दोस्तों, झाड़ू तो हम सभी के घर में इस्तेमाल की जाती है, लेकिन बहुत सारे घरों में झाड़ू यहाँ से बहुत जल्दी से टूटना शुरू हो जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों उन सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ मैं बहुत ही अमेजिंग सी ट्रिक, जिसके बाद उनकी झाड़ू कभी भी नहीं टूटेगी। तो यहाँ पर दोस्तों झाड़ू का टूटना ना वैसे बहुत ही ज़्यादा ख़राब माना जाता है, क्योंकि झाड़ू का टूटने से ना धन की हानि होती है और बार बार झाड़ू का टूटना अच्छा नहीं होता। तो इसके लिए आपको लेनी है यहाँ पर एक polythene और इसके सेंटर में आपको इस तरीके से मजबूती से आपको लपेट देना है। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हमारे किचन में। यहाँ पर आपको ना गैस को ऑन कर लेना है, साथ ही एक कपड़े को भी अपने साथ में रखना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ना इस तरीके से गैस के ऊपर polythene को ना आपको हल्का हल्का मेल्ट करते जाना है। बस यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, polythene को ना गैस के ज़्यादा नज़दीक मत लेके जाइएगा और कपड़े का इस्तेमाल करते हुए ना आपको polythene को अच्छे से इस पर चिपका लेना है। इससे ना polythene आपकी झाड़ू पर मजबूती से चिपक जाएगी और आपकी झाड़ू इतनी मजबूत हो जाएगी कि आपकी झाड़ू कभी भी नहीं टूटेगी। आप इस ट्रिक का यूज़ करके देखिए, मैंने पर्सनली इसका यूज़ किया है और सच में ये जो ट्रिक है ना ये बहुत ही अमेजिंग है, क्योंकि polythene चिपकाने से ना आपकी झाड़ू लंबे समय तक मजबूती से चिपकी रहती है और बिल्कुल भी नहीं टूटती है। तो यहाँ पर ये देखिए, इस तरीके से ना आपको polythene को ना बढ़िया से इस पर चिपका लेना है। अब आप झाड़ू का कितना भी यूज़ करिए, आपकी झाड़ू बिल्कुल भी नहीं टूटेगी। आप चाहें तो इस ट्रिक का यूज़ ना नई झाड़ू लाने के बाद तुरंत कर सकते हैं, जिससे कि आपकी झाड़ू बिल्कुल भी ना निकले और हमेशा ऐसे ही आप इस्तेमाल करते रहें। ये देखिए झाड़ू कितने अच्छे से लग रही है और बिल्कुल भी नहीं बिखर रही है। तो ये बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है दोस्तों, खासतौर पे उन लोगों के लिए जिनकी झाड़ू बार बार टूट जाती है। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं एक और यूज़फुल ट्रिक की तरफ। ये वाला हैक भी दोस्तों आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको लेना है इस तरीके से एक बेकार मोजा, जिसका इस्तेमाल करके हम अपने टॉयलेट को नीट एंड क्लीन करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे बड़ी मुसीबत महिलाओं के लिए होती है कि टॉयलेट को बार बार साफ़ करना पड़ता है। तो आपको रोज़ रोज़ साफ़ करने की झंझट ही ना पड़े, ऐसी मज़ेदार ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो इसके लिए आपको लेना है यहाँ पर एक साबुन, कोई भी साबुन आप ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पर साबुन का टुकड़ा लिया था, इसको अच्छी तरीके से सबसे पहले आपको ग्रेट कर लेना है। इसके बाद आपको लेना है कोई भी पेस्ट, तो मैं यहाँ पे कोलगेट का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप यहाँ पे कोई भी पेस्ट ले सकते हो। अब यहाँ पे आपको लेना पड़ेगा एक से डेढ़ चम्मच के करीब डिटर्जेंट पाउडर, जो कि आप कपड़े धोने में इस्तेमाल करते हो। इन तीनों चीज़ों का ही कॉम्बिनेशन आपके टॉयलेट को रोज़ रोज़ साफ़ करने के झंझट को हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। अब इन चीज़ों को ना आपको अच्छी तरीके से पहले मिला लेना है, क्योंकि हमने यहाँ पे कोलगेट का इस्तेमाल किया है ना, तो ये बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है और एक बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग एक सॉल्यूशन बन के तैयार हो जाता है।
अब यहाँ पे आपको लेना है दोस्तों कोई भी बेकार दिया, दिवाली गई है तो यहाँ पर इस तरीके के दिए आपके पास काफ़ी सारे आपके घर में होंगे तो आप इसका यूज़ कर लीजिएगा इस तरीके से। जितना भी हमने इसके अंदर मिक्सचर बनाया है ना, आपको दिए के अंदर भर के अच्छी तरीके से ना सेट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर ना एक दिए में भर रही हूँ, आप चाहें तो ना इसे ज़्यादा दिए इस तरीके से भरकर यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे इसके बाद आपको लेना है बेकार हो चुका कोई भी एक मोजा ले लीजिए और इसके अंदर ना आपको दिए को ऐसे डाल देना है और ऊपर से एक नॉट इसकी लगा देनी है इस तरीके से। ये देखिए ऐसे बनकर ये तैयार हो गया है। अब चलिए हम चलते हैं बाथरूम में, मैं आपको बताती हूँ आप कैसे यूज़ करेंगे। इसको आपको डालना है इस तरीके से हमारे फ्लैश टैंक के अंदर और इस तरीके से ना आपको कुछ टाइम इसको ऐसे भिगा लेना है, जिससे कि जितना भी मिक्सचर इसके अंदर हमने यूज़ किया है दिए के अंदर वो अच्छे तरीके से ना गीला हो जाएगा। और उसके बाद जब इसे इसके अंदर आप डालेंगे ना तो आप जितनी बार भी इसको फ्लैश करेंगे ना आपका टॉयलेट उतनी बार नीट एंड क्लीन होता चला जाएगा। मतलब आपकी रोज़ रोज़ टॉयलेट साफ़ करने की जो झंझट है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि इन तीनों चीज़ों का ही कॉम्बिनेशन एक तो बढ़िया खुशबूदार आपके टॉयलेट को रखेगा और दूसरा आपके टॉयलेट को साफ़ सुथरा रखने में आपकी बहुत मदद करेगा, जिससे कि आपकी रोज़ की झंझट हमेशा के लिए ख़त्म समझो। आई होप कि आपको ये छोटी सी ट्रिक बेहद पसंद आई होगी। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं एक और ऐसे ही यूज़फुल हैक की तरफ। ये वाला हैक भी आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। तो इसके लिए आपको लेना है एक बर्तन और इसे गैस के ऊपर रखना है और यहाँ पर आपको एक गिलास के करीब नाप तोल के आपको पानी ले लेना है। इसे आपको हल्का सा गर्म करना है, बहुत ज़्यादा गर्म मत करिएगा, हल्का सा गुनगुना सा आपको गर्म करना है। अब यहाँ पे आपको लेना है कोई भी एक कांच का ग्लास, कांच का ग्लास ही लीजिएगा, इससे जिससे कि ना आपको समझ में अच्छे तरीके से आ जाएगा कि इस ट्रिक का फ़ायदा आपको क्या होने वाला है। अब यहाँ पे इस तरीके से कांच के ग्लास के अंदर आपको इस गर्म पानी को ऐसे डाल देना है। एक चम्मच शहद लेना है और इस तरीके से थोड़ा दूरी में आप बनाकर आपको इस तरीके से शहद को ना डाल देना है। दोस्तों मार्केट में हम जो शहद इस्तेमाल करते हैं ना, कई बार ये शहद जो है नकली होते हैं, लेकिन इसका पता लगाने का कोई तरीका हमें नहीं पता होता। तो ये बहुत ही अच्छा ट्रिक है दोस्तों पता लगाने का, जिससे कि आप घर पर ही बहुत आसानी से टेस्ट करके पता कर सकते हो कि शहद असली है या नकली। इस तरीके से जब आप शहद हल्के गुनगुने पानी में डालते हैं ना, तो अगर जो शहद जो है अगर पूरी तरीके से पानी के साथ डालते ही घुल जाता है तो इसका मतलब है कि ये शहद पूरी तरीके से नकली है। अब यहाँ पर मैं आपको असली शहद दिखाती हूँ, जो हम असली मार्केट में जो शहद मिलता है, अगर उसका आप टेस्ट करेंगे तो ये इस तरीके से डालने के बाद ना बिल्कुल भी नहीं घुलेगा, बल्कि नीचे जाके बैठ जाता है, क्योंकि जो शहद होता है उसकी थिकनेस जो होती है अलग होती है और जो नकली शहद होता है उसकी थिकनेस अलग होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो शहद है ना वो नीचे जाके बैठ गया है, जबकि पहले वाला शहद ना पूरी तरीके से पानी में घुल गया था। तो इससे आपको पता लग जाएगा कि कौन सा शहद असली है और कौन सा नकली। तो ये वाला जो शहद है ना दोस्तों, ये पूरी तरीके से असली है, क्योंकि ये नीचे जाकर बैठ गया था और इस तरीके से चम्मच से घुलने के बाद ही अच्छी तरीके से घुलता है। तो इस ट्रिक को ना आप भी अपने घर पर करके देखिए। अगली ट्रिक दिखाने से पहले दोस्तों मुझे फटाफट से कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है और आप इस वीडियो को इस वक्त दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं फटाफट से एक और यूजफुल ट्रिक। ये वाला हैक भी दोस्तों आपके काफ़ी ज़्यादा काम आएगा। दोस्तों हम सब जब कभी भी नए बर्तन लेकर आते हैं ना तो उनके ऊपर लगे हुए स्टिकर हमारे बर्तन के शो तो ख़राब करते ही हैं, साथ ही साथ कई सारे लोगों को ना इसे निकालने का तरीका बिल्कुल नहीं पता होता। तो स्टिकर को जब निकालते हैं तो स्टिकर जो है आधा अधूरा फट जाता है या फिर लोग इसको बिना निकाले ऐसे ही इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत तरीका है, जिससे कि इसका जो गम वगैरह होता है वो भी हमारे खाने पीने की चीज़ों में जाता है। तो इसे निकालने का छोटा सा एक काम कर सकते हैं, आपको इस तरीके से वो बर्तन लेना है जिस पर स्टिकर लगा हुआ है और एक माचिस की तीली को जलाकर ना स्टिकर के ऊपर इस तरीके से आपको लगाना है, जिससे कि स्टिकर में लगा हुआ जो गम है, गोंद, वो पूरी तरीके से सॉफ्ट हो जाता है जैसे ही हीट उसे लगती है। उसके बाद जब इसे हल्का सा आप ऐसे निकालेंगे ना तो पूरा स्टिकर एक बार में ही निकल आएगा। ये देखिए इस तरीके से बिना आधा अधूरा फटे, बिना कोई निशान छोड़े, बिना किसी गम का निशान छोड़े पूरी तरीके से जो स्टिकर है वो इस तरीके से निकल आता है। तो अगर आप भी नए बर्तनों को लाने के बाद ऐसे ही स्टिकर के साथ इन्हें यूज़ करते हैं तो ये गलती आज के बाद बिल्कुल भी मत करिएगा। ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होता है, इसमें जो लगा हुआ गम है वो सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। तो आप हमेशा इसी तरीके से अपने बर्तनों से स्टिकर को निकाल लीजिएगा। ये देखिए कितनी आसानी से थोड़ा सा माचिस की तीली को इस तरीके से गर्म स्टिकर के ऊपर लगाइए और जितना भी स्टिकर है ना वो पूरी तरीके से एक बार में निकल आएगा। ऐसा भी नहीं है कि आधा फटेगा आधा रह जाएगा, पूरा स्टिकर एक बार में निकल आएगा बहुत आसानी से। तो ये वाली ट्रिक भी मैं हमेशा इस्तेमाल करती हूँ और अक्सर मैं अपनी वीडियो में आपको बताती हूँ ताकि नए नए लोगों को इसकी जानकारी होती रहे, ताकि वो भी इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सके। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो ज़रा से भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से करिएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपके साथ जितनी भी ट्रिक शेयर की हैं, इन ट्रिक का इस्तेमाल करके आप अपने घर के मुश्किल कामों को बहुत आसानी से कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने समय की भी बचत कर पाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ हमेशा की तरह आपको ये वाली वीडियो भी यूज़फुल लगी हो। तो हमेशा की तरह वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलूंगी फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।